Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। <coughs> थोड़ा सा गला बैठा हुआ है, ठीक है ना, कोशिश करूंगा आवाज क्लियर आए, साफ आए, ठीक है ना। तो थोड़ा धीरे धीरे आज पढ़ूंगा मैं चीजों को। तो हम लोग क्या पढ़ रहे थे? Cardiovascular system, ठीक है। Cardiovascular system के दो पार्ट हो गए थे, ह्यूमन एनाटॉमी और फिजियोलॉजी, जो कि फिजियोलॉजी वाला पार्ट था काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट था। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं blood vessels and circulation, ठीक है। Blood vessels क्या होती हैं? तो अल्टीमेटली हमें blood vessel पढ़ना क्या है, हमें सबको पता है, नसों को कहते हैं जिसके अंदर खून बहता है। हमें उसकी बेसिकली एनाटॉमी समझनी है। क्या समझनी है? एनाटॉमी, ठीक है। तो अगर हम स्टार्ट करते हैं यहां पर, तो देखो यहां पर क्या है, ठीक है। तो blood vessels की मैं बात बताऊं, हम सबको पता मैंने क्या कहा, जिसके अंदर ब्लड फ्लो करता है, ठीक है ना। तो सिंपल सी डेफिनेशन है, blood vessels are the channels. क्या है ये? चैनल्स है, रास्ते हैं, through which blood is distributed to body tissue, जिसके थ्रू जो ब्लड है वो बॉडी टिश्यूज के पास पहुंचता है, डिस्ट्रीब्यूट होता है। The vessels make up two close system. Vessel जो है वो टू क्लोज सिस्टम्स बनाते हैं। कैसे क्लोज सिस्टम बनाते हैं बताता हूं मैं, ठीक है। तो बना लेते हैं अपना हार्ट, उसके बिना तो काम ही नहीं चलने वाला। ओके, अब देखो क्या हो रहा है। एक इस वाली वेंट्रिकल, ये कौन सी वेंट्रिकल है? This is right and this is left. Left ventricle से निकल करके राइट आर्ट्रिया में आ रही है। एक लूप ये हो गया, एक लूप ये हो गया। Then दूसरा लूप क्या है? जो दूसरा लूप है हमारे पास, वो राइट वेंट्रिकल से निकल करके कहां जाता है? लेफ्ट आर्ट्रिया में। कहीं पे खुले नहीं होते, बंद होते हैं, तो लूप वन एंड लूप टू, ठीक है ना। तो क्लोज है, कैसे है? क्लोज है, ये भी क्लोज है, ये भी क्लोज है, क्लोज लूप। तो ये कहा गया है क्लोज लूप, ठीक है। इसका मतलब ये होता है। तो आओ देखें जरा क्या कह रहा है। तो कह रहा है टू क्लोज सिस्टम या लूप कह लो, है ना, क्लोज होते हैं ये, ऑफ ट्यूब्स, ट्यूब्स का भी बना होता है ये, that begins and end at heart. ये शुरुआत भी कहां से होते हैं? शुरुआत भी हार्ट से हो रहे हैं। देखो यहां से शुरुआत हुआ और इसका अंत भी हार्ट में हुआ, यहां से शुरुआत हुआ, इसका अंत भी हार्ट में होता है। शुरू और अंत क्या होता है? हार्ट में होता है। अब एक और चीज, जो blood vessels हार्ट से ब्लड को लेके निकलती हैं, जो blood vessels हार्ट से ब्लड को लेके निकलती हैं, जैसे यहां पे ये निकली है और यहां पर ये निकली है, ठीक है ना। तो जो लेके निकलती है इसको हम लोग क्या कहते हैं? आर्टरी कहते हैं। क्या कहते हैं? आर्टरी। इसको भी हम लोग क्या कहते हैं? आर्टरी कहते हैं।
ठीक है ना। ये आर्टरी यहां पर क्या अरोटा होता है, ये जो आर्टरी होती है लेफ्ट वाली होती है, ये बॉडी को लेके जाती है। ये आर्टरी कहां लेके जा रही है, टू बॉडी, ठीक है ना। जो लेफ्ट वाला वेंट्रिकल है वहां से जो आर्टरी निकल रही है वो ब्लड को लेके बॉडी पे जा रही है, और जो राइट वाले वेंट्रिकल है यहां से जो निकल रही है ये कहां लेके जा रही है, यहां पे हमारा क्या होता है, लंग्स होते हैं, ठीक है ना। इसीलिए हम लोग इसको क्या बोल देते हैं, पल्मोनरी आर्टरी। क्या कहते हैं, पल्मोनरी आर्टरी। ठीक इसी तरीके से जो ब्लड लेके आई है, जो <coughs> blood vessel लेके आई है, इसकी अगर मैं बात करूं, कलर चेंज कर लें थोड़ा सा, हम्म, जो लेके आई है इसको मैं कहता हूं वीन्स। क्या कहता हूं, वीन्स। अच्छा, जो लंग से लेके आई है उसे मैं पल्मोनरी वीन कहता हूं। क्या कहता हूं इसको मैं, पल्मोनरी वीन। दिस इज, क्योंकि ये लंग से आ रही है, पल्मोनरी वीन्स। तो इस तरीके से इसकी नेमिंग रहती है। जो ब्लड लेके निकलेगी आर्टरी, जो बॉडी पर जा रही है वो सिंपल आर्टरी, जो लेके आ रही है वो वीन्स, जो आर्टरी लंग्स पे लेके जा रही है उसे पल्मोनरी आर्टरी, और जो आर्टरी वापस हार्ट में लेके आ रही है उसे पल्मोनरी वीन कहते हैं। ठीक है, सीधी सी बात है, आर्टरी और वीन दो चीजें हैं, आर्टरी और वीन, ठीक है ना। ये कहां से चलती हैं, फ्रॉम हार्ट, हार्ट से निकलती हैं, ये टू हार्ट, हार्ट में जाती है, खेल खत्म। ठीक है, तो यही सारी कहानी यहाँ चल रही थी। तो कह रहा है वन सिस्टम, जो एक सिस्टम है जिसको हम कहते हैं द पल्मोनरी वेसल्स, जो पल्मोनरी वेसल्स होते हैं transport blood from right ventricles to the lungs and back to the left atrium. ठीक है, this is right ventricle, this is ventricle, ventricle right वाला, this is atria, atria, right ventricle से लेफ्ट आर्ट्रिया में पल्मोनरी सिस्टम जो है हमारे पास। ठीक है, <clears throat> then the other system, the system systemic vessel, systemic मतलब जो बॉडी में लेके जाएगा, carries blood from the left ventricle, ये लेफ्ट वेंट्रिकल से लेके निकला, left ventricles to the tissues in all parts of the body, है ना। ये पूरी बॉडी के पार्ट्स में लेके जाता है, जो यहां से निकलती है आर्टरी वो पूरी बॉडी को लेके जाती है, पूरी बॉडी में ब्लड को लेके पहुंचाती है। Then return the blood to the right atrium, फिर ये राइट आर्ट्रियम में लेकर के आ जाती है ब्लड को। अब उस बीच में ब्लड के साथ क्या होता है वो बातें भी हम करेंगे बाद में, ठीक है।
Okay, based on their structure and function, उसके स्ट्रक्चर और फंक्शन के आधार पर, ठीक है, blood vessels are classified as either artery, capillaries और वेन। उसका स्ट्रक्चर कैसा है और क्या फंक्शन है, ठीक है, on the basis of structure and function हम लोग इसको तीन कैटेगरी में तोड़ सकते हैं, आर्टरीज, कैपिलरी और वेन्स। अब आर्टरीज और कैपिलरी को तो समझ ही गए हो, एक हार्ट से निकलती है और एक हार्ट में खून लेके वापस पहुंचती है। फिर कैपिलरीज क्या है और इनके बीच में स्ट्रक्चरली क्या बेसिक डिफरेंस है वो यहां आओ डिस्कस करते हैं, ठीक है। ओके, तो यहां पे देखो, मैं यहां पे स्ट्रक्चर का थोड़ा सा एक बता दूं मैं, चाहे वो आर्टरी हो या वीन हो, कैपिलरीज की बात नहीं कर रहा, वो स्ट्रक्चरली तीन पार्ट पाए जाएंगे उसके अंदर, ठीक है ना। सबसे अंदर की जो लेयर होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्यूनिका इंटरना। फिर एक बीच की लेयर होती है जिसमें इलास्टिक टिश्यूज और मसल्स पाई जाती हैं, दैट इज ट्यूनिका मीडिया। और एक ट्यूनिका एक्सटर्ना होती है, सबसे आउटर कवरिंग जो कि प्रोटेक्शन का काम करती है, ठीक है। तो बेसिकली ये तीन लेयर दोनों में पाई जाएंगी, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस होता है। ये तीन लेयर दोनों में पाई जाएंगी, but there is a difference in the structure. वो क्या डिफरेंस है अभी हम समझेंगे, ठीक है। अब जब जो बीच वाला होता है हमारे पास, ट्यूनिका मीडिया वाला होता है, <coughs> उसके अंदर थोड़ा सा इलास्टिक पार्ट रहता है, उनकी उसके अंदर मसल्स ज्यादा पाई जाती हैं, वही डायलेट करती हैं और क्या करती हैं, कॉन्ट्रैक्ट करती हैं। तो अब क्या होता है, जो आर्टरीज होती हैं, बेसिकली हमारा ब्लड सुना भी होगा, शायद जानते होंगे कि हमारा ब्लड डायरेक्ट सेल्स और टिश्यू के टच में नहीं आता है। कैसे बताता हूं, देखो, अगर मैं यहां पर थोड़ी देर के लिए हार्ट को इमेजिन कर लूं, ठीक है, दिस इज हार्ट, हार्ट से निकला ये, और ये मोटा वाला पार्ट आर्टरी, फिर ये आगे जाके और पतले पतले पार्ट्स में टूटता है जिसको हम आर्ट्रियोल कहते हैं। फिर सबसे महीन पार्ट आता है बीच में, सबसे महीन पार्ट जिसको हम लोग क्या कहते हैं, कैपिलरीज कहते हैं। इस महीन पार्ट को हम लोग क्या कहते हैं, कैपिलरी। सिंगल सेल थिक, एक सेल का होता है केवल ये। फिर कैपिलरी से आगे डायरेक्ट महीन महीन पार्ट होते हैं, उसे हम वेन्यूल कहते हैं, ये वाले पार्ट। और ये वेन्यूल सारे आपस में जुड़ करके क्या बना देते हैं, वीन बना देते हैं। तो यानी कि कहीं पे भी अलगाव नहीं है। यानी कि अगर मैं बात करूं, कलर चेंज कर दें, हार्ट, हार्ट से क्या निकला, हार्ट से ब्लड आर्टरी में, आर्टरी और डिवाइड हो जाती है आर्ट्रियोल में, आर्ट्रियोल फाइनली किसमें बदलते हैं, कैपिलरी में, कैपिलरी से वेन्यूल में, वेन्यूल से वीन में और वीन से वापस से हार्ट में, कहीं पे भी ब्लड खुला नहीं छूट रहा है, एक बंद क्लोज्ड पाथ में घूम रहा है, है ना, बंद रास्तों में घूम रहा है ये। ओके, अब जरा हम इसको ऐसे देख लें तो कैपिलरी में एक लेयर पाई जाती है, उसको क्या बोल देते हैं हम लोग, एंडोथेलियम कहते हैं। सिंगल लेयर की बनी हुई होती है। थोड़ा सा और समझते हैं इसको हम लोग, जो ये तीन पार्ट तो याद रखना ही है हमको, ट्यूनिका सबसे अंदर वाली इंटरना, मीडिया और ट्यूनिका एक्सटर्ना। अब देखो जरा बात को, हार्ट से ब्लड आता है, सबसे अंदर की, सबसे अंदर की जो ट्यूनिका इंटरना होती है उसको जो लेयर पाई जाती है वहां पर उसको हम क्या कहते हैं, एंडोथेलियम कहते हैं। बीच में जो आती है हमारे पास मीडिया, ठीक है, उसमें पाई जाती है स्मूथ मसल्स। यही मसल्स होती हैं जो रिलैक्स होती हैं, डायलेट होती हैं और कॉन्टेक्ट करके blood vessel को, कैपिलरीज को पतला करती हैं। देन एक्सटर्नल इलास्टिक लैमिना और एडवेंटिशिया सबसे आखिरी में प्रोटेक्शन का काम करती हैं ये, ठीक है। सेम इसी तरीके से यहां पर क्या है, एंडोथेलियम होगा, स्मूथ मसल होगा और एडवेंट, एडवेंटिशिया होगा, ठीक है। साथ साथ में यहां पर इलास्टिक लैमिना यहां पर है, यहां पर इलास्टिक लैमिना नहीं है। वो बनावट में इसलिए अंतर है क्योंकि यहां पर प्रेशर ज्यादा हाई रहता है, तो यहां पर थोड़ा सा ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करने की जरूरत पड़ती है। अब एक और जो सबसे बड़ा दूसरा डिफरेंस है, अब वीन्स में वाल्व्स पाए जाते हैं। वीन्स के अंदर क्या पाए जाते हैं, वाल्व्स, बट आर्टरी में वाल्व्स नहीं होते हैं, आर्टरी में वाल्व्स नहीं होते हैं। क्लियर है? तो यहां पर एक चीज का ध्यान रखना, वीन के अंदर एक और चीज पाई जाती है, वो क्या है, वाल्व। ऐसा क्यों होता है? देखो होता क्या है, यहां से तो हार्ट पंप कर रहा है, हार्ट ने क्या कर दिया, पंप कर दिया, पंप कर दिया और पंप करके ब्लड ऐसे नीचे जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं, ग्रेविटी भी है, खींच रही है उसको, ब्लड नीचे तक चला जाता है। लेकिन जब वापस ब्लड को ऊपर आना होता है तो वो नो डाउट उस प्रेशर से आना चाहिए उसे ऊपर, लेकिन नीचे ग्रेविटी भी अपना काम कर रही है। तो होता क्या है कि ये वाल्व अगर इनकेस कभी प्रेशर कम पड़ जाए और ब्लड बैक मारने की कोशिश करे तो ये वाल्व बंद ऐसे हो जाते हैं, खून वापस से पीछे नहीं आता है, रोक लेता है, क्योंकि वीन्स के अंदर प्रेशर थोड़ा कम होता है, ठीक है। तो यही आर्टरी, आर्टरी से क्या बनते हैं, जब आर्टरी डिवाइड होना स्टार्ट होती है तो आर्टरियोल, फिर एकदम महीन पार्ट कैपिलरीज, ये कैपिलरीज वो जगह होती है जहां से गैसेस का एक्सचेंज होता है, है ना। कैपिलरीज वो पार्ट होता है, कैपिलरीज वो पार्ट है जहां पर मान लो एक कैपिलरीज है तो O2 जो होती है वो सेल्स के पास चली जाती है और सेल से CO2 निकल के यहां आ जाती है। गैसेस का एक्सचेंज होता है, न्यूट्रिएंट्स का एक्सचेंज होता है, सबसे कुछ, इसीलिए ये सिंगल सेल की होती है। अदरवाइज इतनी तीन तीन मोटी मोटी परतें होंगी तो कोई भी चीज यहां से डिफ्यूज नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो यहां पे केवल और केवल क्या है, एंडोथेलियम है और ऊपर एक, ठीक है ना, बेसल लैमिना, एक कवरिंग ऐसी बहुत ना के बराबर रहती है, सिंगल एंडोथेलियम सेल की लगभग ये बनी हुई होती है। क्लियर है, बात समझ में आ गई?
ओके, तो heart, artery, arteriole, capillary, venule, vein, ये circulation का पार्ट पता होना चाहिए तुम्हें। ओके, आगे आते हैं। तो blood vessel का पार्ट समझ में आ गया क्या होता है। अब लिखने, लिखेंगे क्या एग्जाम में? एग्जाम में अगर आ जाएगा write down about the artery, तो आर्टरी के बारे में क्या लिखेंगे आओ समझते हैं। ठीक है, उम्मीद कर रहा हूं मेरी बात स्पष्ट रूप से समझ में आ रही होगी। थोड़ा गला प्रॉब्लम कर रहा है, ठीक है, इसीलिए <coughs> और धीमा ही बोल रहा हूं मैं। Okay, the walls of an artery, देखो यहाँ साफ साफ लिखा, मेन इसका क्या है, ये जो इसका एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर है, है ना, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है अपने लिए, इसको लिख के आओगे तुम लोग। The wall of an artery consist of three layers, उसके पास तीन लेयर्स होती हैं जैसे मैंने बताया था। ठीक है, तीन लेयर्स होती हैं, तीन लेयर, इंटरना, मीडिया और एक्सटर्ना। ठीक है, then the innermost layer, जो सबसे अंदर की लेयर है, tunica intima, also called tunica interna, is simple squamous epithelium. अब मत ये मत कहना सर स्क्वैमस नहीं पता, पढ़ चुके हैं हम लोग, ठीक है ना, एचएपी में पढ़ा है। Simple squamous epithelium surrounded by, इसके ऊपर क्या होती है, एक लेयर होती है कनेक्टिव टिश्यू की, जिसे हम बेसमेंट मेम्ब्रेन कहते हैं, विद जिसके अंदर इलास्टिक फाइबर भी पाए जाते हैं। ठीक है, द मिडल लेयर, अब आते हैं मिडल पे। The middle layer, the tunica media is primarily smooth muscles, यही होती है स्मूथ मसल्स, मैंने बताया जो रिलैक्स करती हैं, कॉन्ट्रैक्ट करती हैं, and is usually the thickest layer. तीनों पार्ट में से कोई पूछेगा सबसे ज्यादा थिकेस्ट कौन सा है, तो tunica media. It not only provide support for vessels but also changes vessel diameter. ये केवल सपोर्ट ही प्रोवाइड नहीं कर रही, साथ साथ में डायमीटर को भी कम ज्यादा कर देती है, to regulate the blood flow, जिससे कि ब्लड का क्या हो, फ्लो बन सके, प्रेशर कम है तो ज्यादा हो सके, ज्यादा है तो कम हो सके, and blood pressure. The outermost layer which attaches the vessel, सबसे आखिरी की लेयर होती है जो अटैच हो रखी है surrounding tissue, it is the tunica externa और ट्यूनिका एडवेंटिशिया। तो तीनों लेयर पता होनी चाहिए, ट्यूनिका इंटीमा, स्क्वैमस एपिथेलियम, ऐसे याद करोगे इसको। टफ क्वेश्चन आएगा तो कुछ इस तरह का बनाएगा। इंटीमा किसका बना हुआ है, स्क्वैमस एपिथेलियम का। देखो यही होता है, इतनी लाइन लिखी है तुम ये लाइन याद मत करो, केवल तीन पार्ट लिखो और कौन उसके अंदर किसका बना हुआ ये लिख दो, खेल खत्म। देन मीडिया, मीडिया क्या है, स्मूथ मसल्स, ठीक है, और लास्ट में क्या है, <clears throat> ट्यूनिका एक्सटर्ना, एक्सटर्ना ही है ना, थिकेस्ट लेयर, ये किसकी बनी हुई है, आ, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एडवेंटिशिया, ठीक है, बात समझ में आ रही है? ठीक है ना, आवाज तो क्लियर है? <laughs> उम्मीद कर रहा हूं आवाज क्लियर है, ये लेक्चर मेरे को दोबारा रिकॉर्ड ना करना पड़े। ठीक, <coughs> गला साथ नहीं दे रहा। ओके, अब आगे आते हैं। ये तो होगी इसकी anatomy. Arteries carry blood away from the heart, पता है हमको ये बात, अभी हमने देखा। पल्मोनरी आर्टरी, जो पल्मोनरी आर्टरी आती है, transport blood that has a low oxygen content from the right ventricle to lungs. अब इसकी हम बात करेंगे, ये पॉइंट को हम लोग ये इंपॉर्टेंट क्यों है कि आर्टरी जो होती है हमेशा क्या करती है, आ, हार्ट से ब्लड को लेके जाती है बॉडी के लिए। यानी कि आर्टरीज के अंदर हमेशा एक सवाल आता है जिसको अभी हम देखेंगे, आर्टरी के अंदर हमेशा कैसा रहता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड। क्या मतलब है इसका ऑक्सीजनेटेड ब्लड? कुछ बच्चों को समझ में आएगा, कुछ को नहीं आएगा। तो ये चीज अभी हम समझेंगे जब हम पूरा ब्लड का circulation समझेंगे, अभी वहां पर डिटेल में समझेंगे। और वीन्स के अंदर होता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। ठीक है, एक सवाल आता है, ऐसी कौन सी आर्टरी है जिसके अंदर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पाया जाता है, ऐसी कौन सी आर्टरी है? तो वो है पल्मोनरी आर्टरी। अब ये क्या चीज हो गई, बताता हूं मैं, डीऑक्सीजनेट का मतलब क्या हो गया। ऐसी कौन सी वीन है जिसके अंदर ऑक्सीजनेटेड ब्लड पाया जाता है, तो पल्मोनरी वीन। ये सारा कॉन्सेप्ट अभी क्लियर कर दूंगा मैं, पल्मोनरी वीन। ठीक है, इसके अंदर क्या पाया जाता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड। इसको अभी जस्ट यहां पे पॉज कर लेना, circulation समझाऊंगा तो वहां पे इसको डिटेलिंग करूंगा मैं। ठीक है, ऑक्सीजनेटेड डीऑक्सीजनेटेड वगैरह, इस पॉइंट को यहां पर अभी जस्ट रख लो, अभी आ रहा है, तुरंत ही आ रहा है। Systemic artery transport oxygenated blood from the left ventricle to the body tissue. Systemic artery कौन सी होती है, जो लेफ्ट वेंट्रिकल से निकलती है। ठीक है, पल्मोनरी आर्टरी और सिस्टेमिक आर्टरी। ठीक है, तो यहां पर तुम लोग एक चीज का ध्यान रखोगे, यहां पे कहां बताया था मैंने, अरे किधर समझाया था, चला गया क्या, चलो वो गायब ही हो गया वो, फिर से अभी चीजें रिपीट करूंगा मैं। ठीक है, तो डायग्राम था, इधर उधर हो गया कहीं, कोई बात नहीं। सिस्टेमिक आर्टरी पता है ना, जो कहां से निकलती हैं, यहां से निकलती है सिस्टेमिक आर्टरी। और ये कौन सी थी, pulmonary artery. This is pulmonary artery, this is systemic artery, है ना। क्लियर है, पल्मोनरी क्यों होती है, मैंने बताया था ये चीज।
ठीक है ना। तो हम लोग क्या बात कर रहे थे, सिस्टेमिक आर्टरी और पल्मोनरी आर्टरी, ठीक है। यहां पर क्या आएंगी, दिस इज सिस्टेमिक वीन हो जाएगी, दिस इज पल्मोनरी वीन हो जाएगी, ठीक है ना। अभी सारा कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। वापस रिपीट करना चैप्टर को, जब मैं अभी अगर एक बार नहीं समझ में आता है तो वापस रिपीट करना। Blood is pumped from the ventricle into the large elastic artery that branch repeatedly into small and small artery until the branching results in the microscopic arteries called arteriole. तो वही बात बता रहा है कि ब्लड जो होता है हार्ट के द्वारा इसमें पंप कर दिया गया है, ठीक है। लाइन लिखो ना लिखो तब भी चल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, छोड़ सकते हैं इस पॉइंट को। जो कि फ्रॉम वेंट्रिकल से पंप किया जाता है into the large elastic artery. बड़ी बड़ी जो इलास्टिक आर्टरी होती है, हमने देखा था बीच में इलास्टिक पार्ट होता है, जो मिडल पार्ट, जो बीच की मसल्स होती हैं आर्टरीज की, वो इलास्टिक होती हैं, इनके अंदर पंप कर दिया गया है। फिर वो आगे जाकर के किसमें डिवाइड हो जा रहा है, बार बार छोटी से छोटी आर्टरी, जिसे हम आर्ट्रियोल्स कहते हैं। The arterioles play a key role in regulating blood flow into the tissue capillaries. ये ब्लड फ्लो को काफी ज्यादा रेगुलेट करता है। About 10% of the total blood volume is in the systemic arterial system at a any given time. Total body का 10% ब्लड किसी भी टाइम पे देखोगे तो वो आर्ट्रियोल में पाया जाएगा। तो लास्ट के तीन पॉइंट नॉट सो इंपॉर्टेंट, चाहो तो इसको काट सकते हो, बट हाँ एक एक्स्ट्रा लिखने के पर्पज से लिख सकते हो। अब बात कर लेते हैं कैपिलरीज की। अब कैपिलरी, कैपिलरी याद आ गया, तुरंत वीडियो पॉज करो, पीछे देखो क्या था, सबसे बीच का पार्ट था जो सबसे महीन पार्ट, सिंगल सेल, जहां से हमारे गैसेस और न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं, एक्सचेंज होते हैं सेल के साथ, ठीक है। Capillary is a small blood vessel from 5 to 10 micrometer, बहुत सबसे छोटी होती है, सबसे महीन होती है ये, इन डायमीटर बहुत कम है इसका। Capillaries are composed of only the tunica intima, यानी कि केवल और केवल एंडोथेलियल सेल्स होते हैं इसके अंदर, ठीक है ना, केवल ट्यूनिका इंटीमा पाया जाता है। Consisting of a thin wall of simple squamous endothelial cell, ठीक है ना, consisting of a thin wall of simple squamous endothelial cell. ये एंडोथेलियल सेल्स किसके बने होते हैं, सिंपल स्क्वैमस वाले बने होते हैं, इसके अलावा कोई और चीज नहीं पाई जाती इसके अंदर। They are the smallest blood vessel in the body, they convey blood between the arteriole and venule, है ना, याद आ गया, आर्ट्रियोल और वेन्यूल के बीच में ये ब्लड को कॉन्वे करते हैं। कॉन्वे का मतलब इधर से उधर करना, एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना, ठीक है। तो ये देखो ये क्या है, कैपिलरीज है, ठीक है ना। तो ये आर्ट्रियोल और ये वेन्यूल, इनके बीच में ब्लड ब्लड यहां से आएगा, इसके थ्रू होता हुआ यहां चला जाएगा। तो आर्ट्रियोल से वेन्यूल में ब्लड पहुंचाने का काम कौन कर रहा है, कैपिलरीज कर रही है, या कैपिलरीज बीच में एक मीडियम है, ठीक है, इधर से उधर ब्लड जाने का। आगे आते हैं, these microvessels are the site of exchange of many substances, ठीक है। ये जो माइक्रोवेसल्स हैं कैपिलरीज, ये वह जगह हैं जहां पे एक्सचेंज होता है मैनी सब्सटेंसेस, यानी कि ब्लड के अंदर कोई भी चीज है जो हमारे सेल तक पहुंचनी है, चाहे वो कोई ऑक्सीजन गैस हो, न्यूट्रिएंट हो, कुछ भी हो, वो किसके थ्रू पहुंचता है? वो कैपिलरी, कैपिलरी वो पार्ट है, वो हिस्सा है पूरे blood vessel का जो कि ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स उसको क्रॉस कर सकते हैं, अदरवाइज कहीं और से वो क्रॉस नहीं कर सकते हैं, इसीलिए यहीं पे एक्सचेंज होता है। विद द इंटरस्टिशियल फ्लूइड, तो कहां पहुंच गया तो बताता हूं मैं। जैसे यहां पे देखो, थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूं मैं अपने डायग्राम से। सबसे आगे सबसे मोटा part artery, arteriole, then capillary, then venule, फिर और थिकनेस हो जाएगी, ठीक है। This is artery, this is arteriole, this is capillary, ठीक है, वेन्यूल, दिस इज वीन। ये वो जगह है, यहां से ब्लड आ रहा है मेरे पास, ठीक है, दिखाई दे रहा है ये, यहां से ब्लड आ रहा है मेरे पास, ठीक है, और ये वो जगह है फाइनली ऑक्सीजन, ठीक है, CO2 इधर चला जाएगा और न्यूट्रिएंट, ठीक है ना। लिम्फ वाला चैप्टर याद होगा, है ना, लिम्फ कैसे बनता है। और यहां पर क्या मौजूद होते हैं, यहां पर सेल्स हैं, यहां पर क्या है, सेल्स हैं। और ये बीच में क्या है, यहां पर लिम्फ होता है ना, इंटरस्टिशियल फ्लूइड क्या बोलते हैं, जहां बीच में होता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंटरस्टिशियल फ्लूइड कहते हैं। बस रिवाइज करा रहा हूं बेटा, क्योंकि चीजें बच्चों के कुछ कमेंट्स आए हैं कि सर मतलब समझने में दिक्कत आ रही है। दिक्कत इसीलिए आ रही है क्योंकि पुरानी चीजें याद नहीं होंगी, तो थोड़ा सा रिवाइज कराता हुआ चल रहा हूं मैं। तो ये सारी चीजें इंटरस्टिशियल फ्लूइड और फिर यहां से सेल के पास पहुंचता है, तो इसीलिए इंटरस्टिशियल फ्लूइड यानी कि लिम्फ, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, लिम्फ बोलते हैं, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, middle man of the body. याद आ गई होंगी बातें तो अच्छी बात है, अदरवाइज लिम्फ वाला चैप्टर फिर से रिवाइज करो। इंटरस्टिशियल फ्लूइड क्या कहता है समझो उसे, ठीक है। कैपिलरी के आसपास क्या है, इंटरस्टिशियल फ्लूइड भरा पड़ा है। सब्सटेंसेस विच क्रॉस कैपिलरी, जो सब्सटेंस जो कैपिलरी को क्रॉस करते हैं include water, oxygen, carbon dioxide, urea, glucose, uric acid, lactic acid, creatine, काफी सारी चीजें हैं जो इसको क्रॉस कर सकती हैं, ठीक है। Lymph capillaries connect with larger lymph vessel to drain lymphatic fluid. अब लास्ट में बता भी दिया है कि लिम्फ कैपिलरीज फाइनली जो ये एक्स्ट्रा इंटरस्टिशियल फ्लूइड है इसको फाइनली जो लिम्फ को क्या करती हैं, ड्रेन करती हैं, वहां से ले जा करके लिम्फ वेसल के थ्रू वापस से ले जाएंगे, ठीक है ना। तो वही लिखा हुआ lymph capillary connect with larger lymph vessel to drain lymphatic fluid, जिससे कि जो लिम्फेटिक फ्लूइड है उसको वहां से वापस से निकाल सके, collected in the micro circulation. कहां से कलेक्ट करती है, जो महीन महीन लिम्फेटिक वेसल निकले हुए थे, अगर याद होगा, ठीक है। तो कैपिलरीज की कहानी समझ में आई। कैपिलरीज का मेन मुद्दा क्या था, ये वाला पार्ट कैपिलरीज में पक्का याद रखोगे, और आ, ये वाला, ये दो पार्ट, ये दो पॉइंट अगर कैपिलरी के दे दिए, मान के चलो नंबर पूरे मिलेंगे। देन आते हैं वीन्स। वीन्स भी बिल्कुल किसकी तरह है, आर्टरी की तरह है, लेकिन थोड़ा सा अंतर है। क्या अंतर है? The walls of veins have the same three layer, वही सेम थ्री लेयर है जो आर्टरीज के हैं। ऑल दो यद्यपि all the layers are present there is less smooth muscle, ये डिफरेंस आ गया। स्मूथ मसल थोड़ा सा कम होता है यहां पर compare to artery, and connective tissue भी थोड़े कम पाए जाते हैं। This makes the wall of veins thinner, इसकी वजह से वीन्स के वॉल्स थोड़े पतले होते हैं than those of artery, which is related to the fact that that blood in the veins has less pressure than in the arteries. ऐसा क्यों है, इसके वॉल पतले क्यों है? क्योंकि वीन्स के अंदर प्रेशर कम है, आर्टरी से प्रेशर ज्यादा होता है। ज्यादा प्रेशर होने से कहीं blood vessels, नसें फट ना जाएं, उसकी वजह से वहां पर थोड़ी मोटी दीवार पाई जाती है मसल्स की, जिससे कि उसके अंदर हाई प्रेशर में ब्लड फ्लो कर सके। Because the walls of the veins are thinner and less rigid than arteries, veins can hold more blood. अब यहां पर क्या है, इसीलिए अब यहां पर जगह थोड़ी ज्यादा होती है तो वीन्स के अंदर ब्लड ज्यादा रहता है। Almost 70% of the total blood volume is in the veins at any given time. किसी भी टाइम इस टाइम पर अगर मैं अपना ब्लड मेजर करूं, वीन्स में कितना, आर्टरी में कितना है, तो वीन्स के अंदर टोटल ब्लड का 70% वहां मिलेगा मेरे को, ठीक है। Medium and large veins have venous valve, ठीक है, इनके अंदर क्या पाए जाते हैं, मीडियम और लार्ज, बड़ी वाली नहीं, मीडियम और लार्ज, उसके अंदर वीनस वाल्व पाई जाती है, similar to semi lunar valve, ये ठीक सेमी लूनर वाल्व की तरह होती हैं, एसोसिएटेड विद द हार्ट, ठीक है, सेमी लूनर वाल्व जो हार्ट से, हार्ट में अटैच होती हैं, लगी होती है, मतलब उसी की तरह होती हैं। दैट हेल्प कीप, ये जो वीनस वाल्व होती है, keep the blood flowing towards the heart, ये कोशिश एक ही मतलब दिखा देना ये वाल्व ऐसी रहेंगी ताकि ब्लड आगे ही जाए, बैक ना आए, बैक आएगा तो ये बंद कर देगा, ठीक है। Venous valve are specially important in the arms and legs. कहां पे जरूरी है ये? हमारे हाथ ऐसे लटके रहते हैं, टांगे ऐसी सीधी रहती हैं जमीन की तरफ। Where they prevent the back flow of blood in response to pull of gravity, जहां पर वो ग्रेविटी के पुल के अगेंस्ट कोशिश करते हैं कि ब्लड हमारा बैक ना आ जाए। तो क्वेश्चन जो एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से क्रिएट करोगे तुम, uh, give the difference between, give the, ये बना के तैयार कर लोगे, difference between artery and veins. बात समझ में आई? ये डिफरेंस यहीं से लिख लिख के निकाल निकाल के तैयार कर लोगे, नेट पे कहीं मिल जाता तो वहां से लिख लोगे, ठीक है। तो ये तुम्हारा काम होमवर्क रहेगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। आगे आते हैं, veins carry blood towards the heart. हम सबको पता है वीन्स जो है वो ब्लड को हार्ट की तरफ लेके जाता है। After blood passes through the capillaries, जब ब्लड कैपिलरी से पास कर जाता है, it enter the smallest vein, ये सबसे छोटी वीन में एंटर करता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, वेन्यूल्स कहते हैं। From the venule it flow into progressively larger and larger veins until it reaches the heart. फिर धीरे धीरे बड़ी से बड़ी वीन में जुड़ता चला जाता है और अल्टीमेटली खून कहाँ पहुंच जाता है, हार्ट में पहुंच जाता है।
In the pulmonary circuit the pulmonary vein transport blood from the lungs to the left atrium. अब ये पल्मोनरी वाली कहानी को हम थोड़ा सा यहाँ विराम देते हैं, ठीक है। ये दो पॉइंट ऐसे समझ में आ जाएंगे, नीचे वाली बात मैं डिस्कस कर लेता हूं, ठीक है। blood circulation, ठीक है, blood circulation में तीन होती हैं, पल्मोनरी, सिस्टमिक और कोरोनरी। तो ये दोनों एक साथ कंबाइन पढ़ी जाएंगी, ठीक है, और कोरोनरी वाली अलग है। तो पल्मोनरी वाली क्या होती है, between heart and lungs. Systemic circulation क्या, between heart and the cells of the body. तो circulation किस किस के बीच में हो रहा है, पल्मोनरी में लंग्स आता है, सिस्टमिक में हमारी बॉडी आती है, कोरोनरी में हमारा ही हार्ट से ही circulation चल रहा है। ब्लड हार्ट में गया, हार्ट से वापस हार्ट में आ गया, हार्ट में गया, हार्ट से वापस हार्ट में आ गया। कैसे, आओ समझते हैं। ये तीन समझेंगे, इसको समझने के बाद एक बार फिर ऊपर वाला पढ़ लेना, बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक डायग्राम डाला हुआ था मैंने, ये वाला डायग्राम समझेंगे। और अब देखो कहानी पूरी समझाता हूं, जो हमारा अगला चैप्टर आएगा ब्रीदिंग वाला, वहां पे भी ये काम आएगा। समझो बात को, कहानी हम यहां से स्टार्ट करते हैं, यहां से ये पकड़ लेते हैं, इसको मैं यहां से मार्किंग दे देता हूं। ये यहां पर हम वाल्व है ना, इसको क्लोज कर देते हैं, ये वाल्व यहां पे क्लोज कर दिया। ये क्या है, left ventricle, this is left and this is right. हम यहीं से स्टार्ट करते हैं कि लेफ्ट वेंट्रिकल से क्या हुआ, ब्लड को पुश किया गया। लेफ्ट वेंट्रिकल से क्या किया, ब्लड को पुश किया गया, ठीक है। ये ब्लड यहां से पुश हुआ हुआ हुआ, ये क्या होता है, रोटा, जानते हो ना, रोटा एनाटॉमी पढ़ा चुका हूं। यहां से होता हुआ कहां आ गया, अपनी बॉडी में। कहां जा रहा है ये, बॉडी में जा रहा है ब्लड। और एक चीज बताऊं मैं तुमको, यहां से कहानी को समझना थोड़ा सा, इस वाले ब्लड में पार्शियल प्रेशर पढ़ा ना, राउल्ट्स लॉ वाला, Dalton's law of partial pressure, partial pressure of O2 is greater than, greater यहां पे ग्रेटर नहीं लगाऊंगा मैं, यहां पर जो पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 होता है और पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 होता है, ठीक है ना, ये पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 काफी ज्यादा होता है। क्यों होता है अभी क्लियर हो जाएगा। CO2 का प्रेशर काफी यहां पर कम होता है। अब जैसे ही ये भाई यहां पर तो मैंने बताया कि ये मोटी मोटी वॉल्स होती हैं, जैसे ही ये कैपिलरी के पास पहुंचा, ये क्या है, कैपिलरीज, कैपिलरीज क्या है ये, कैपिलरीज। कैपिलरीज के बाजू में ना यहाँ पर सेल्स होते हैं, इसके आजू मतलब हमारे हर जितने भी सेल्स हैं उसके आजू बाजू कैपिलरीज होंगी, सीधी सी बात है, क्योंकि वहीं से एक्सचेंज हो सकता है। तो मैं यहाँ पे सिंपल एक समझने के पर्पज से एक सेल बना देता हूं। ये क्या है हमारे पास, सेल। अब बात को समझो, हुआ क्या, जैसे ही यहां पर आया, इस सेल, सेल लगातार काम कर रहा है, सेल लगातार काम कर रहा है, ऑक्सीजन सारी खा रहा है, तो इस सेल के अंदर ऑक्सीजन कम हो गया और कार्बन डाइऑक्साइड की वैल्यू बढ़ जाती है। कैसे, कैसे आओ समझ, मैंने क्या बताया था, जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं रिएक्शन भी कल बताई थी। एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं, सी एच फोर ऑक्सीजन जब इसे बर्न करेगा तो क्या क्या बनाएगा, C O two plus H two O plus energy. तो ये एनर्जी हम इस्तेमाल कर रहे हैं, सी ओ टू पैदा हो रही है और साथ में पानी बन रहा है। तो यहां पर जो पार्शियल प्रेशर ऑफ ओ टू होता है वो डिक्रीज कर चुका है और पार्शियल प्रेशर ऑफ सी ओ टू क्या कर गया है, इंक्रीज कर गया प्रेशर। डिफ्यूजन तो जानते हो ना, what is diffusion? High pressure है ना, मूवमेंट कहां से, high pressure to low pressure. क्या होता है इसमें, चीजें हाई प्रेशर से लो प्रेशर में जाती हैं, गैसेस, गैसेस हाई प्रेशर से लो प्रेशर में जाती हैं। अब यहां पे जो सेल का प्रेशर है वो इसके कंपैरिजन में कम है, इसका काफी ज्यादा है। तो होता क्या है, जैसे ही ये ब्लड यहां आता है तो यहां पर ऑक्सीजन का प्रेशर बहुत ज्यादा है और सेल के अंदर काफी कम है, तो जो ऑक्सीजन है वो यहां से यहां आ जाती है और यहां पे सी ओ टू का प्रेशर काफी ज्यादा है और सॉरी कम है कंपेयर टू दिस पीसीओ टू, यानी कि सेल के अंदर आ, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड गैस काफी ज्यादा बन चुकी है तो यहां पर उसका प्रेशर ज्यादा, काफी ज्यादा होता है गैस। ये जो होती है सी ओ टू, ये जो सी ओ टू है वो यहां पर आ जाती है। अब यहां से ये आ गया मेरे पास क्या, वेन्यूल्स, यहां पर ये क्या है, वेन्यूल है, और फाइनली यहां पर ये क्या आ गया मेरे पास, वीन आ गया। अब इस वीन में, अब इस वीन में पार्शियल प्रेशर ऑफ O two decrease कर चुका है और पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 increase कर गया है, क्योंकि यहां पर ये क्या कर गया है, सेल के साथ इसने एक्सचेंज कर लिया है, सेल के साथ इसने क्या कर लिया, एक्सचेंज कर लिया। यहां ज्यादा था, ज्यादा कैसे होगा वो बात बताऊंगा ये मैं। ये जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, कहां गया, कहां गया, हार्ट में आया। <laughs> किसमें आया ये, आर्ट्रिया में आया। कौन सी आर्ट्रिया में आया, राइट आर्ट्रियम में आया। उम्मीद कर रहा हूं एनाटॉमी अच्छे से पढ़ ली होगी। राइट आर्ट्रियम से वेंट्रिकल में आया और वेंट्रिकल ने पुश कर दिया लंग्स के पास। इस कम ऑक्सीजन वाला ब्लड, ये ज्यादा ऑक्सीजन वाला ब्लड था इसलिए हम लोग इसको क्या बोलते हैं, ऑक्सीजनेटेड ब्लड या ऑक्सीजन रिच ब्लड। इसके अंदर ब्लड, अ, ऑक्सीजन कम हो गई है तो इसको हम लोग बोलते हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, है ना। एक्चुअली टॉपिक मेरे को पहले पढ़ा देना चाहिए था, ठीक है, तो चीज़ें और अच्छे क्लियर होती, कोई बात नहीं, एक बार वापस से पढ़ लेना ऊपर वाला टॉपिक। तो यहाँ पे ऑक्सीजन कम हो गया, ये आया राइट एट्रियम है, राइट। अब इसको, इस वाले ब्लड को क्या चाहिए, देखो ये वाला जो ब्लड है एक बारी हमारी बॉडी में घूम चुका है, हार्ट में आया। अब हार्ट क्या करेगा कि भाई इस वाले ब्लड जो आया है बॉडी से उसमें ऑक्सीजन कम है, उसको भेज देगा लंग्स के पास। लंग्स के पास भेजने से क्या होगा, लंग्स से हम लोग क्या ले रहे हैं, ऑक्सीजन। लंग्स से हम लोग क्या ले रहे हैं, ऑक्सीजन। और लंग्स में सबसे छोटे लेवल पे क्या पाई जाती हैं, एल्वियोलाई, याद है, एल्वियोलाई। इस एल्वियोलाई के चारों तरफ, एल्वियोलाई को एक बैलून की तरह समझो और सोचो कि उसके चारों तरफ तुमने क्या लपेट दिया है, धागा। तो इस एल्वियोलाई के चारों तरफ ये देख रहे हो ब्लड कैपिलरीज इस तरह से लिपटी हुई रहती हैं, ब्लड कैपिलरीज इस तरह से लिपटी हुई हैं। अब हम लोग जब सांस ले रहे हैं तो इसको मैं थोड़ा सा अब अलग वैसे दिखाता हूं, देखो क्या होता है। ये मैं एक बड़ी सी एल्वियोलाई बना रहा हूं, ये आई क्या, एयर, कहां से, बाहर से। इसके अंदर प्रेशर ऑफ O2 काफी ज्यादा है और प्रेशर ऑफ CO2 काफी कम है। और ये जो कैपिलरीज हैं इसको मैं ऐसे दिखा दे रहा हूं ताकि चीज समझ में आए। इसके अंदर प्रेशर ऑफ O2 काफी कम है और प्रेशर ऑफ CO2 काफी ज्यादा है। ये कहां से आया है, फ्रॉम बॉडी। भाई लंग्स, ये बॉडी से आया था, फिर हार्ट ने इसको लंग्स के पास भेज दिया है। अब होगा क्या, यहां O2 का प्रेशर ज्यादा तो ऑक्सीजन यहां आ जाएगा डिफ्यूज होकर के, है ना। डिफ्यूजन समझाया था मैंने, डिफ्यूजन क्या होता है, हाई प्रेशर लो प्रेशर, और CO2 बाहर चली जाएगी। तो हम जब सांस ऐसे छोड़ेंगे तो वो ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड बाहर चली जाएगी और सांस जो लेते हैं ऑक्सीजन यहाँ पे फेफड़ों में आके फिर भर जाती है। अब यहां पर नेक्स्ट स्टेप में क्या हो गया मेरे पास, प्रेशर ऑफ O2 फिर ज्यादा हो गया और प्रेशर ऑफ CO2 फिर कम हो गया, ठीक है। तो बस यही हुआ यहां पर। यहां तक तो सीन क्या था, PO2 ज्यादा था, जैसे ही यहां पर आया तो अब देखो जरा यहां पर क्या हुआ, यहां पे भी ये क्या है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। अरे यहां पे भी क्या है, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है ये, और यहां पर क्या आ गया, ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड। बेटा ये समझा दे रहा हूं, ये हमारा ना उसमें भी काम आएगा अभी, ठीक है ना, ये समझ लो अच्छे से, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। तो अब जरा बात समझो, ऑक्सीजनेटेड ब्लड हो गया, ठीक है। अब यहीं से कहानी आती है। ये मेरी क्या थी, सिस्टेमिक वेसल। अब ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड यहां पे आएगा, वापस से पंप होगा, तो इसके अंदर O2 ज्यादा है, CO2 कम है, फिर कहानी चलेगी यहां पर। अब यहां पर कुछ बातें समझो जरा गौर से, गौर से देखो जरा।
ये ब्लड कहां आ रहा है? ये जो वीन है ये कहां आ रही है? हार्ट में। और कैसा ब्लड लेके आ रही है? ऑक्सीजनेटेड। तो ऐसा कौन सा वीन है जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके आती है? Pulmonary vein. अदरवाइज ये वाली वीन देख रहे हो, वेना कैवा मेन वीन, ये हमेशा कैसे लेके आती है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। <clears throat> यानी कि वीन्स हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके चलती हैं, बट पल्मोनरी वीन के अंदर कैसा पाया जाता है? Oxygenated blood. इसी तरीके से जो आर्टरी है जो हार्ट से निकली है, इसके अंदर कैसा है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है। लेकिन ये भी आर्टरी है, हार्ट ने इसको निकाला जो लंग्स के पास जा रहा है, ये कैसी आर्टरी है? पल्मोनरी आर्टरी, बट इसके पास कैसा ब्लड है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। थोड़ा सा कुछ बच्चों को कंफ्यूज लगेगा स्टार्टिंग में, ठीक है। तो आर्टरी के पास जनरली कहा जाता है कि हमेशा ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, लेकिन एक एक्सेप्शनल आर्टरी है जिसके पास डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पाया जाता है, पल्मोनरी। वीन्स पे हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पाया जाएगा। एक इकलौती ऐसी वीन है जिसके पास ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, वो पल्मोनरी वीन। कहानी सारी समझ में आ गई होगी, उम्मीद कर रहा हूं, ठीक है। अब एक बार वापस से रिपीट कर लेना इसको, सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। अच्छा एक चीज और बता देता हूं मैं, ठीक है, इसको हो गया यहां पे। अब देखो जरा बात को, जो ये ब्लड था, ये जो ब्लड हार्ट में था, ठीक है, हार्ट से निकला, बॉडी में आया, नहीं यहां से नहीं, हाँ ठीक है, ये ब्लड क्या था ये, अच्छा यहां से नहीं, यहां से स्टार्ट करते हैं, हाफ पार्ट है जो ये, यहां से स्टार्ट करेंगे हाफ पार्ट से, ठीक है। अब देखो क्या हुआ, जो ब्लड बॉडी से आया, जो ब्लड बॉडी से आया वो कहां गया? हार्ट के अंदर, इसके पास ऑक्सीजन नहीं थी। वही ब्लड वापस से ऑक्सीजन लेने के लिए कहां जाता है? लंग्स में, और फिर वापस हार्ट में आता है। कहानी समझ में आई? ये जो ब्लड बॉडी से आया है, इसके पास ऑक्सीजन नहीं थी, हार्ट में आ गया, वो ऑक्सीजन लेने के लिए कहां गया? लंग्स में, और फिर वापस हार्ट में आया। तो सेम ब्लड, यही ब्लड हार्ट में आके घूम करके फिर हार्ट में आ रहा है, दो बार हार्ट में आ जा रहा है। इसको हम लोग कहते हैं डबल circulation. क्या कहते हैं? Double circulation. देखो यहां पे दिखाता हूं मैं, डबल circulation एक क्वेश्चन आ सकता है। तो क्या है? The blood circulation in human heart is called double circulation because the blood passes through the heart twice. क्योंकि सेम ब्लड, वही ब्लड हार्ट में दो बार घूमता है in complete cycle of the body. जब पूरी एक साइकिल होती है तो हार्ट में दो बार घूम चुका होता है सेम ब्लड। समझाया ना मैंने किस तरीके से?
ये आया हार्ट में, लेके आया, फिर आ गया हार्ट में, वही ब्लड। तो इसीलिए हम कहते हैं कई बार क्वेश्चन आता है what do you mean by double circulation, तो समझाना पड़ेगा तुम लोगों को। Once through the right half of from the deoxygenated blood to lungs, क्या कह रहा है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहां गया, लंग्स में गया, ठीक है, pulmonary circulation, and the next through the left half in the form of oxygen blood to all body, ठीक है, वही सेम ब्लड। तो ये हो गया क्या, डबल circulation. तो अब हम जरा ये जो पार्ट था हमारा, देखो ये जो है पल्मोनरी circulation लंग्स वाला, और ये है मेरा सिस्टेमिक circulation जो बॉडी में जा रहा है, तो इसीलिए दोनों कंबाइन पढ़े जाते हैं। अलग अलग क्वेश्चन अगर आ भी जाता है तो कोशिश करना दो मार्क्स में आएगा, इसको अलग समझाओ, इसको अलग समझाओ, कंबाइंड समझा के लिख दोगे। तो मैंने देखो यहाँ पे किस तरह से लिखा हुआ है, एक बार रीड कर लेते हैं इसको हम लोग। क्या कह रहा है, blood circulation starts when heart relaxes. ये हम सबको कहानी पता है, कार्डियक साइकिल देखा, जब हार्ट रिलैक्स होता है तब blood circulation हमारा स्टार्ट होता है। Between two heart beats the blood flows from both arteria, दोनों आर्टरिया से कहां जाता है, the upper two chambers of the heart, हम सबको पता है आर्टरिया क्या होती हैं, into the ventricle which then expand, ठीक है। The following phase is called the ejection period. फिर वो क्या करती हैं, लोअर चैम्बर होते हैं, फूल जाते हैं। इसके बाद क्या आता है, इजेक्शन पीरियड आता है, which is when both ventricle pump the blood into the large artery. फिर इजेक्शन पंप करेंगे और ये लार्ज आर्टरी अरोटा में भेज देती हैं। इन द सिस्टेमिक circulation, ये कहानी हो गई, ब्लड आ गया क्या हमारा सिस्टेमिक आर्टरी में, सिस्टेमिक आर्टरी, ठीक है। अब systemic circulation, the left ventricle pump oxygen rich, अब ऑक्सीजन रिच बात समझ में आ रही होगी क्या होता है, oxygen rich blood into the main artery aorta, the blood travel from the main artery to larger and smaller arteries and into the capillaries network. Sequence दे दिया, artery, arteriole, capillary. There the blood drops of oxygen, वहां पे ऑक्सीजन गिर जाता है। समझाया मैंने ऑक्सीजन क्यों गिर गया यहाँ पे, क्योंकि प्रेशर कम था। न्यूट्रिएंट्स भी गिर गया क्योंकि न्यूट्रिएंट्स भी एक्सचेंज हो जाती हैं, एंड अदर इंपॉर्टेंट सब्सटेंस वो भी वहां पे चले गए। And pick up carbon dioxide and waste product, और वहां से वो कार्बन डाइऑक्साइड ले लेते हैं और वेस्ट प्रोडक्ट को ले लेते हैं अपने अंदर। यहाँ पे मैंने केवल यहाँ पे ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को समझाया, जितना भी न्यूट्रिएंट्स वगैरह सब यहाँ सेल ले लेता है, बाकी वेस्ट सारा यहाँ ट्रांसफर कर देता है। Then the blood which is now low in oxygen is collectively is collected in the veins, फिर ये कहाँ कलेक्टेड हो जाता है, वीन्स के अंदर, and travel to the right atrium, फिर वो राइट आर्ट्रियम में चला जाता है, and into the right ventricle, फिर वो कहाँ चला जाता है, राइट वेंट्रिकल में, राइट आर्ट्रिया से वेंट्रिकल में चला गया। ये हो गया सिस्टेमिक circulation, यहां से चला और यहां आ गया। अब देखो pulmonary circulation, the right ventricle pump low oxygen blood, जो राइट वेंट्रिकल है यहाँ पे लो ऑक्सीजन ब्लड है, इसको पंप कर देगा कहां, लंग्स के पास, ठीक है। Pumps low oxygen blood into the pulmonary artery which branches off into smaller and smaller arteries and capillaries, वो आगे जाकर के कैपिलरीज में डिवाइड हो जाती हैं। The capillaries form a fine network around the pulmonary vesicle Grape like air sacs at the end of the airways. Airways के आखिरी में, यानी कि लंग्स के आखिरी में क्या होते हैं, एल्वलाई होती हैं, उसके आसपास बहुत ज्यादा एक महीन महीन से क्या बना लेता है, नेटवर्क से बना लेगा। This is where carbon dioxide is released. यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज कर दी जाती है from the blood into the air inside the pulmonary vesicle. Vesicle होते हैं पाउचेस, पल्मोनरी के जो पाउचेस थे यानी कि जो, आ, वो थे एल्वलाई थे। And fresh oxygen enters the blood stream. तो यहां पर ये इसकी बात कर रहा है जो मैंने ये समझाया कि जो ऑक्सीजन, जो CO2 यहां चला जाता है, फ्रेश ऑक्सीजन यहां पर आ गई। दिस इज, इसको हम पल्मोनरी वेसिकल भी बोल सकते हैं, पल्मोनरी वेसिकल भी बोल सकते हैं, ठीक है। आगे आते हैं, तो सारी कहानी वही है। Now when we breathe out, जब हम सांस छोड़ते हैं, carbon dioxide leave our body और CO2 हमारी बॉडी को छोड़ देती है। Oxygen rich blood travel through the pulmonary vein. जो ऑक्सीजन रिच ब्लड होती है वो पल्मोनरी वेन से होती हुई left atria and then into left, left atria से लेफ्ट वेंट्रिकल में आती है, ठीक है। The next heartbeat start a new cycle of the systemic circulation. कहानी समझ में आई, ठीक है ना। तो इसीलिए मैं कह रहा था कि ये वाला पार्ट समझ लोगे तो आगे वाले पार्ट भी तुमको अच्छे से समझ में आएंगे, ठीक है। अच्छा, ये जो चीज मैंने एक्सप्लेन करी है थोड़ा सा अपने हिसाब से पॉइंट वाइज या एरो लगा करके इस तरीके से भी इसको एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है। डबल सर्कुलेशन समझा दिया मैंने। नाउ कोरोनरी सर्कुलेशन। कोरोनरी मतलब हमने देखा कि ब्लड हमारे बॉडी में गया, बॉडी से वापस आ गया, लंग्स में गया, लंग्स से वापस आ गया। अब हार्ट की मसल्स को भी तो ब्लड चाहिए। जो हार्ट की मसल्स को ब्लड सप्लाई करती हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं, कोरोनरी आर्टरी कहते हैं। और इस सर्कुलेशन को क्या कहते हैं हम लोग, coronary circulation. Blood circulation to the heart muscle is called coronary circulation through coronary vessels. Clear होगी बातें। तो देखो ये अरोटा है, है ना, इसके अंदर यहां से, अ, लेफ्ट वेंट्रिकल डायरेक्ट ब्लड आता है, यहीं से नसें निकली हुई हैं जिसे हम लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी कहते हैं, यहां निकली हुई है एक जिसे हम राइट कोरोनरी आर्टरी कहते हैं, तो कोरोनरी आर्टरी है। फिर ये क्या है, राइट एक्यूट मार्जिनल आर्टरी आगे जाके और डिवाइड हो रही है, सर्कमफ्लेक्स आर्टरी है, फिर ये लाइट ऑब्ट्यूस मार्जिनल नाम दे रखे हैं, left anterior descending artery, diagonal, uh, diagonal artery, ये तमाम आर्टरी है। तो मेन क्या याद रखना है, लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी और राइट कोरोनरी आर्टरी, ठीक है। अब देखो आर्टरियल सप्लाई, इसको थोड़ा सा और समझ लें अब। तो हार्ट की मसल्स को कौन सी blood vessel सप्लाई करती है, कोरोनरी आर्टरी, दो टाइप की होती है। तो टू कोरोनरी आर्टरी क्या है, राइट और left. Both artery arise from the root of ascending aorta. जो असेंडिंग अरोटा था ठीक है, ये असेंडिंग एओर्टा था, इसकी रूट से निकली हुई रहती है ये। क्लियर है? ठीक है, अब देखो जरा क्या बोल रहा है। Right coronary artery supplied, artery area supplied, traverse in the right AV sulcus. ये कहां कहां पे जो ए, जो एवी नोड होता है ना, एट्रियोवेंट्रिकुलर और सल्कस, वहीं पर जो एक रास्ता सा होता है जिसके अंदर से फाइबर्स होते हैं, बंडल ऑफ हिज, उसी के सहारे उसी सल्कस में चलता है। गिव्स अ मार्जिनल ब्रांचेस, साथ साथ में थोड़ी सी ब्रांचेस निकली रहती हैं इस आर्टरी की। Runs to the posterior side and continuous as a posterior interventricular artery. तो इंटरवेंट्रिकुलर दो वेंट्रिकल के बीच में सप्लाई करती है, पोस्टीरियर साइड में चली जाती है। तो कहाँ कहाँ सप्लाई कर रही है ये उसका एरिया बता रहा है। Area supplied right atrium, greater part of right ventricle, small part of left ventricle, posterior part of interventricular septum, major portion of conducting system including SA node. तो कहाँ कहाँ सप्लाई हो रही है उसकी सप्लाई की बात होगी। लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी की बात कर लें तो ये अगेन दो पार्ट में डिवाइड होती है, anterior descending branch and left circumflex branch. ठीक है ना, तो ये कहाँ होती है? Anterior interventricular artery reaches the apex of the heart, ये हार्ट का जो एकदम एपेक्स किनारा होता है वहां पहुंच जाती है। गिव्स मैनी सेप्टल ब्रांचेस, और साथ में कई सारी सेप्टल ब्रांचेस, जो सेप्टा होती है उसके अंदर आर्टरीज की ब्रांचेस चली जाती है। ठीक है ना, तो पूरा पूरा ना लिखो तो कहाँ कहाँ पे इसकी ब्रांचेस है, कहाँ कहाँ डिवाइड हो रहा है, कहाँ कहाँ हार्ट के कौन सी आर्टरी हार्ट के कौन से पार्ट को ब्लड सप्लाई कर रही है, वो दो दो नाम पार्ट के नाम लिख देना। ठीक है ना, बात समझ में आ रही है। लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी किस किस एरिया को सप्लाई कर रही है? Left atrium, greater part of left ventricle, right ventricle, anterior part of interventricular septum, part of bundle of His. ठीक है, अब ये तो होगी ब्लड की सप्लाई। अब जो हार्ट ने ब्लड का ऑक्सीजन ले लिया, उस ब्लड के अंदर क्या होगी, ऑक्सीजन की कमी होगी, तो उसको वापस लेके कौन जाएगा? तो नॉर्मली हमको पता है वीन्स लेके जाती हैं, तो यहां पर उनका क्या नाम है, तो उसको हम लोग समझें वीनस ड्रेनेज, कि कौन कौन सी वीन्स हैं जो वापस ब्लड को लेके हार्ट में जाती हैं। ठीक है, तो एक है कोरोनरी साइनस, एक है एंटीरियर कोरोनरी वीन, एक है थेबेसियन वीन। तीन वीन्स होती हैं जो वापस से कोरोनरी आर्टरी के ब्लड को लेकर के वापस कहां डाल देंगी, कहां डालेंगी, इधर वाले पे, कौन सा, राइट आर्ट्रिया में। तो कोरोनरी साइनस फाइनली ओपन होती है किसमें, राइट आर्ट्रियम में। ऑब्वियसली बात है, राइट आर्ट्रियम से राइट वेंट्रिकल में जाएगा, फिर वो ब्लड लंग्स में चला जाएगा ऑक्सीजन लेने के लिए। Then anterior coronary vein drain, drain मतलब बहाना, राइट ऑफ हार्ट कहां पे बह के लेके जाती है, right of heart and open into right atrium. Obviously बात है, तीनों के तीनों कहां खुलेंगी, राइट आर्ट्रियम ऑफ हार्ट में खुलेंगी जाकर के, जिससे कि जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो वापस से लंग्स के पास जा सके। तो इस तरीके से ये तीन हमारे पास क्या है, वीन्स हैं, हार्ट की वीन्स हैं जो कोरोनरी आर्टरी के ब्लड को वापस से हार्ट में लेके पहुंचती हैं। क्लियर है, ये नाम क्लियर हुआ, बात समझ में आ गई।
ठीक है, तो ये हमारे पास क्या हो गया, वीनस ड्रेनेज आ गया इसका। ठीक है, वीनस ड्रेनेज समझ में आया होगा अच्छे से, वीनस ड्रेनेज है ना। तो भाई जब कोई चीज ब्लड को सप्लाई करेगी तो कोई चीज ब्लड को वापस लेके भी जाएगी, चीज मतलब blood vessel. तो जो ब्लड को सप्लाई करती है उसका एक नाम है, जो ब्लड को वापस लेके आती है उसका एक नाम है। जो बॉडी को सप्लाई करती है आर्टरी, लेके आती है वीन्स। हार्ट में सप्लाई करेगी कोरोनरी आर्टरी है आर्टरी, लेकिन कोरोनरी लगाया आगे, और वापस लेके जाएगी उसे क्या कहते हैं, तीन है, कोरोनरी साइनस, ठीक है, एंटीरियर कोरोनरी वीन और थेबेसियन वीन। क्लियर होगी बातें? तो ये था हमारा चैप्टर, सॉरी लेक्चर, ठीक है। एक लेक्चर और है जिसमें हम ब्लड प्रेशर और उसके रेगुलेशन के बारे में समझेंगे, ठीक है ना। तब तक बच्चों करना क्या है, अच्छे से पढ़ाई करनी है, चाहे खुद से करो चाहे इस ऐप के थ्रू करो, चॉइस तुम्हारी है, लेकिन पढ़ने के, पढ़ने में एक चीज इंपॉर्टेंट है, रिवीजन। कोई चीज समझ में नहीं आई है तो उसे कम से कम तीन चार पांच बार पढ़ो, तभी क्लियर होगा कि कुछ चीजें टफ होती हैं, एक बार में दिमाग में नहीं जाती हैं। क्लियर है बातें? तो करना क्या है, पढ़ाई करोगे और रिवाइज करोगे। Okay, all the best.